Hello friends, welcome to my channel Baby Care with Amita छोटे बच्चे कितने प्यारे लगते हैं उन्हें देखते ही खूब सारी किसी करने का मन करने लगता है घर के सारे मेंबर्स, मम्मी, पापा, दीदी, भाईया, दादा, दादी यहां तक की अरोसी पड़े से भी बच्चे को खूब प्यार करते हैं उन्हें गाल पर, माथे पर, आँखों पर, यहां तक की लिप्स पर भी चूम लेते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा करके आप बच्चे को कितनी बड़ी प्रॉब्लम में डाल रहे हैं क्योंकि बच्चे को किस करना means बच्चे को कई सारे की टानू दे देना जिससे बच्चे को कई तरह की खतरनाक बिमारी हो सकती है देखिए क्या होता है छोटे बच्चे बहुत ज्यादा sensitive होते हैं कि टानू उन्हें बहुत जल्दी अपनी चपेट में ले लेते हैं इसलिए अगर आप छोटे बच्चे को किस करते हैं उनके गाल पर लिप्स पर कहीं भी तो आपके मूँ के तुरू बैक्टीरिया उसकी बॉड़ी में चले जाते हैं उसके गाल से उसके लिप्स से उसके मूह में चले जाते हैं और यही बैक्टिरिया बच्चे को आगे जाकर बिमार कर सकते हैं कई बार ऐसा भी होता है कि जो भी बच्चे को किस कर रहा है उसके चेहरे पर कोई क्रीम या पाउडर लगा हो तो उसके कैमिकल से भी बच्चे को एलर्जी हो सकती है अगर कोई व्यक्ति इंपेक्टेड है तो उसके मूँ के सलाइवा से या नाग के लिक्विट से बच्चे को संक्रमन हो सकता है और उन्हें RSV जैसी खतरनाग बिमारी भी हो सकती है RSV याने Respiratory Sensational Virus जिसमें बच्चे को खासी, जुकाम, बुखार, नाग बहने के साथ सांस लेने में तकलीव जैसी खतरनाग बिमारी भी हो सकती है इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि बच्चे को प्यार करें लेकिन उन्हें किस करने से बच्चे बच्चे को गोद में लेने से पहले हाईजीन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखे अपने हाथों को साबुन से अच्छे से धोले तभी बच्चे को गोदी में ले बच्चे को रेगुलर गोद लेते हैं तो परफ्यूम एंड अधर केमिकल प्रॉडट्स यूज करने से बच्चे बच्चे के हाथों को भी साफ रखें उन्हें बार बार ना चुए और ना ही बच्चे के हाथों को किस करें क्योंकि बच्चे अपने हाथ को बार बार मुँ में डालते हैं जिससे हातों के थुरूबी बच्चे को infection हो सकता है उमीद करती हूँ आपको वीडियो informative लगा होगा अगर वीडियो पसंद आये है तो like करें मुझे comment करके जरूर बता आपको वीडियो कैसा लगा अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे notification बेल को जरूर प्रेस करिएगा जिससे आगे आने वाले वीडियो की notification आपको मिल सके थैंक्स फॉर वाचिंग